हाय, मैं saurabh r shinde। आज हम देखने वाले हैं कि जो आपका direct tax का जो पेपर आने वाला है एम कॉम पार्ट टू के सेमेस्टर थर्ड के लिए, वो किस तरह से होने वाला है, कौन-कौन से चैप्टर आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं और कैसे आप अच्छा स्कोर कर सकते हो, ठीक है, कैसा पैटर्न होने वाला है, ये सब चीज़ इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखना। देखो, जैसे कि आप डिस्प्ले पे देख सकते हो, यहाँ पे नवंबर 2015 का पेपर है। आपको पता है टोटल 60 मार्क के लिए आपको पूछा जाएगा। सभी क्वेश्चन आपको कंपलसरी है, उसमें इंटरनली आपको और क्वेश्चन मिलते हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आपको इनकम फ्रॉम बिजनेस इस टॉपिक पे पूछा गया है, राइट। आप देख सकते हो रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट यहाँ पे गिवन है और कुछ एडजस्टमेंट गिवन है। और यहाँ पे क्या पूछा है ना, ये ध्यान से देखना। मैं फिर से एक बार कहना चाहूँगा कि यहाँ पे देखो, calculate his net taxable income, क्या पूछा है ना वो पहले देखना टैक्स में, क्योंकि कभी-कभी क्या रहता है आपको टैक्स रेट पूछा जाता है, मतलब टैक्सेबल वैल्यू पूछी जाती है, टैक्स पूछा जाता है, तो आपको इनकम निकालने के बाद उस पर टैक्स भी निकालना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे देखो ना, calculate his net taxable income, खाली आपको इनकम निकालना है, मतलब जो भी इस टॉपिक में हमने देखा है ना इनकम फ्रॉम बिजनेस में, उतना ही आपको निकालना है, ठीक है। उसके बाद देखो उसके लिए और जो क्वेश्चन पूछा गया था तो वो भी सेम है, इनकम फ्रॉम बिजनेस। तो इससे हमें पता चलता है कि ये जो टॉपिक है इनकम फ्रॉम बिजनेस, ये आपको करना ही करना है, ठीक है। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो कैलकुलेट नेट टैक्सेबल इनकम ही पूछा गया है, ठीक है। लेकिन ये पार्टनरशिप फर्म का है और ऊपर किसी, अ, मुझे लगता है प्रोफेशन का है, राइट। ये देखो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ये, ये इनकम फ्रॉम बिजनेस या प्रोफेशन इस टॉपिक में ही आते हैं ये, राइट। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। तो दोनों में से मतलब आपको प्रोफेशन वाला भी, मतलब इनकम फ्रॉम जो बिजनेस है वो आपको अच्छी तरह से करना ही करना है, ठीक है। अच्छी तरह से हमने ले लिया है, देखो हमारे पूरा इसका वीडियो सीरीज है, उसमें आपको ये अच्छी तरह से समझ में आने वाला है, ठीक है। देखिए ये जो सेकेंड वाला है, अगर आप देखोगे क्वेश्चन नंबर 2, यहाँ पे सैलरी मतलब इनकम फ्रॉम सैलरी, और यहाँ पे देखोगे ये अदर इनकम, मतलब दोनों का कंबाइंड क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है। देखो मैं आपको एक क्लियर करना चाहूँगा, जो भी क्वेश्चन आने वाला है आपको एग्जाम में, मोस्टली क्वेश्चन कंबाइन आने वाला है। जैसे कि देखो सैलरी प्लस, अ, यहाँ पे अदर इनकम आया, राइट। उसी तरह से ऊपर वाला क्वेश्चन भी अगर देखोगे तो इसमें भी कुछ अदर इनकम रहते हैं। जैसे कि देखो ना ये वाला क्वेश्चन देखो, रेंट let out, मतलब यहाँ पे इनकम फ्रॉम बिजनेस भी है और हाउस प्रॉपर्टी भी है, हम्म, मतलब दो दो यहाँ पे हेड एक होने वाले हैं, ठीक है। इसी टाइप के आपको एग्जाम्पल देखने हैं, क्योंकि एग्जाम में देखो ना, सीधी बात है ना, कोई भी कंपनी रहेगी उसका खाली बिजनेस का इनकम होगा क्या, उसको अदर सोर्स से भी इनकम हो सकता है, हाउस प्रॉपर्टी से भी इनकम हो सकता है। ऐसा ही ऐसा ही कोई आदमी रहता है, वो जॉब कर रहा है, उसको सैलरी मिल रही है, तो उसको अदर सोर्स से भी इनकम हो सकता है ना। तो इसी टाइप के आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसी ये क्वेश्चन कैसे करने हैं ये भी हमने अच्छी तरह से देखा है, जो हमारा, अ, कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम में हमने अच्छी तरह से ये पूरा कवर कर लिया है वहाँ पे, ठीक है। ये देखो क्वेश्चन नंबर टू में आया, उसको और क्या उन्होंने पूछा, अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखो स्कोप ऑफ टोटल इनकम और ये मतलब रेसिडेंशियल स्टेटस पूछा है, राइट, करेक्ट, हमने ये देखा है, देखो आपको पता है, ये देखो फिफ्टीन मार्क्स के लिए पूछा, कितना इजी टॉपिक है। हाँ, अच्छी तरह से हमने करवाया है ये टॉपिक, आपको पता है। नहीं अगर आपने देखा तो पहले ये देख लो, क्योंकि मैं कहना चाहूँगा इस पे एक क्वेश्चन आता ही आता है, हंड्रेड परसेंट आएगा। फिफ्टीन मार्क्स को नहीं आया तो टेन मार्क्स के लिए पूछा जाएगा, हाँ सेवन एट मार्क्स के लिए पूछा जाएगा, लेकिन इसके ऊपर पूछा जाता है, मतलब रेसिडेंशियल स्टेटस पूछा जाता है। नहीं तो ये देखो स्कोप ऑफ टोटल इनकम, मतलब ये हमने देखा है ना residence but not ordinary, ordinary residence, वो वाले सम है ये, ठीक है। तो आप एक तो ये सैलरी वाला कर सकते हैं या ये, हाँ टैक्स में आपको मैं बताना चाहूँगा कि आपको क्या करना है कि पूरा देखना है, मतलब ऐसा नहीं है कोई चैप्टर आप स्किप कर सकते हो, ऐसा नहीं, पूरा चैप्टर करो, ठीक है। कोई भी हार्ड लगे उसका भी थोड़ा करके रखो, क्योंकि और के लिए तो आपको आने ही आने वाला है, ठीक है। पेपर देखो इजी ही आने वाला है, डोंट वरी। हाँ अभी देख रहे हो, मैं दिखा रहा हूँ ना ये पेपर, उससे भी इजी आएगा पेपर, ठीक है। तो आपको पूरी तैयारी करनी है अच्छी तरह से, ठीक है। ये देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी देखो बेसिक पे, टेलीफोन अलाउंसेस वगैरह ये सब कुछ गिवन है, मतलब ये क्या है कि salary, okay, income from salary के रिगार्डिंग आप देख सकते हो यहाँ पे, और हाउस प्रॉपर्टी भी है यहाँ पे, मतलब दोनों इनकम यहाँ पे कंबाइन है क्वेश्चन नंबर थ्री में। और उसके लिए और क्या पूछा गया अगर ध्यान से देखोगे तो हाउस प्रॉपर्टी परचेस के मतलब, और यहाँ पे नीचे देखो यही क्वेश्चन यहाँ पे कंटिन्यू है, यहाँ पे इंडेक्स दिया, आपको पता है इंडेक्स कहाँ पे कौन से चैप्टर में हमने देखा है, कैपिटल गेन में, राइट। तो कैपिटल गेन वाला देखो इजी क्वेश्चन आता है, हाँ कभी कभी फिफ्टीन मार्क्स के लिए नहीं तो टेन मार्क्स के लिए भी पूछा जाता है, तो वो अच्छी तरह से कर लो आप, ठीक है, क्योंकि इजी इजी क्वेश्चन है, हार्डली फाइव टू टेन मिनट्स में ये क्वेश्चन हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो और के लिए जैसे कि अभी मैंने कहा आपसे दो क्वेश्चन है, टेन और ये फाइव मार्क्स के लिए या सेवन एट मार्क्स के लिए रहने वाले हैं, ठीक है। ये भी देखो इनकम फ्रॉम टैक्सेबल इनकम पूछा है, लेकिन अगर देखो गिफ्ट है, गिफ्ट मतलब ये अदर सोर्स में आएगा, कौन कौन से रहते हैं आपको पता है, फैमिली से जो भी गिफ्ट मिलते हैं वो नहीं ले लिए जाते, मतलब ये इनकम नहीं माना जाता। लेकिन फ्रेंड्स से वगैरह वगैरह जो भी गिफ्ट वगैरह मिलेगा फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर वो सब टैक्सेबल रहते हैं, इनकी खाली टोटल करनी है बस, ओके।
ये इस टॉपिक में आपको अच्छी तरह से मिल जाएगा। उसके देखो क्वेश्चन नंबर फोर जो यहाँ पे पूछा गया है, आपको पता है कि ये क्वेश्चन नंबर फोर हमारा ऑब्जेक्टिव रहता है, उसको और में थ्योरी क्वेश्चंस आते हैं, राइट। इस टाइप का आपका क्वेश्चन होने वाला है क्वेश्चन पेपर। ये आप फिफ्टीन का, अभी सिक्सटीन का भी देखो, देखो सेम क्वेश्चन नंबर वन में आपको यहाँ पे बिजनेस का पूछा गया है, राइट। और उसके लिए और में भी यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंट मतलब प्रोफेशन। अगर ध्यान से देखो तो ये तो एक तो बिजनेस का आता है, उसको और प्रोफेशन वाला आता है, हाँ दोनों भी ईजी लगता है, वो अच्छी तरह से कर लेना, ठीक है। उसी हिसाब से अगर आप क्वेश्चन नंबर टू देखोगे तो सेम सैलरी पे पूछा गया है, राइट। उसको और में भी सैलरी का ही पूछा गया है, लेकिन देखो दोनों में भी सैलरी प्लस अदर सोर्स ये दोनों है। इसमें डिडक्शन का भी आता है, आपको पता है, हमने देखा है डिडक्शन टॉपिक में कौन सा भी अगर डिडक्शन रहेगा तो आपको वो नीचे दिखाना पड़ता ही पड़ता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री में देखो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपसे कहा था, देखो यहाँ पे कितना इजी एडवांस टैक्स वाला, हाँ कितना इजी है आपको पता है ना, खाली आपको डेट पता होनी चाहिए, वो चार एडवांस जो डेट है और परसेंटेज उसके इन इसके ऊपर आपको वो निकाल के उन्होंने दिखाना है। देखो ये भी टेन मार्क्स के लिए या फाइव मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है, इतना इजी क्वेश्चन है जो कि फाइव मिनट्स में आपका कवर हो सकता है। ये देखो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी उस पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर ए और बी है थ्री पे, मतलब फिफ्टीन मार्क्स के लिए दो क्वेश्चन मिला के उन्होंने आपको दिए। उसके और के लिए भी देखो यहाँ पे ए है, उसमें भी आप देख सकते हो यहाँ पे ज्वेलरी गोल्ड, मतलब ये कैपिटल गेन वाला है टॉपिक है, राइट। और उसको और के मतलब सॉरी बी वाला आ, मतलब रेसिडेंशियल स्टेटस वाला है, ठीक है। देखो कितने इजी इजी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। इस तरह से आपको ये करना है क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया कि नहीं पूरा पेपर समझ में आ रहा है ना कितना? हाँ, इस तरह से आपको खाली मैं क्या कर रहा हूँ, क्या कह रहा हूँ आपको कि पूरा जो सिलेबस है आपका हर एक टॉपिक कवर कर लेना, मतलब देख लेना, ठीक है, क्योंकि जो इजी आएगा वो आप चूज कर सकते हो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। देखो जनवरी एटीन वाला भी पेपर देखो, सेम फर्स्ट क्वेश्चन जैसे कि दो पिछले वाले पेपर में पूछा गया था कि बिजनेस के ऊपर वही है, उसके लिए और भी, भी देखो रिसिप्ट पेमेंट मतलब सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट है, देखो अब प्रोफेशन पे ही है, वैसे ही है ना, इसी टाइप का आएगा, आपको वैसे ही स्टडी करना है। यहाँ पे देखो क्वेश्चन नंबर टू भी आप देखो सैलरी पे है और ये भी सैलरी पे और के लिए पूछा गया है वो, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखोगे क्वेश्चन नंबर थ्री है, हाउस प्रॉपर्टी के ऊपर पूछा गया है और अदर इनकम के ऊपर, राइट। ये सब क्वेश्चन मैंने आपसे करवाए हैं उस टॉपिक के रिगार्डिंग, देख लेना आप अच्छी तरह से वो वीडियोज, ठीक है। और दूसरी बात ये देखो क्वेश्चन नंबर थ्री में ए मेरे मतलब ये आपको पता ना, इसे कहते हैं ग्रॉस टोटल इनकम, हाँ स्कोप ऑफ टोटल इनकम कहते हैं हम, residential ordinary residence but non ordinary residence non residence. ये कितना इजी आपको पता है, खाली आपको क्या करना है, तीन कॉलम निकाल के उसमें आपको अमाउंट फिलअप करनी रहती है। टेन मार्क्स के लिए देखो पूछा गया है, हाँ मैक्सिमम टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में आपका ये क्वेश्चन हो जाता है, आपको पता है।
बी में भी देखो और में क्या पूछा गया है यहाँ पे, तो ये भी बिजनेस का इनकम ही है, मतलब ये प्राइवेट कंपनी है उसका इनकम निकालना है, खाली टोटल करना है हमें, हाँ, इस सभी इनकम का आपको पता है, ठीक है। उसके बाद देखो ये लास्ट वाला आपको पता है कौन सा है, ये ऑब्जेक्टिव्स। हाँ, उसी तरफ से लास्ट वाला question papers भी देखो जनवरी 19 का जो अभी पूछा गया था रिसेंटली लास्ट ईयर, ये देखो फर्स्ट वाला रिसीव पेमेंट मतलब ये बिजनेस प्रो डॉक्टर है यहाँ पे, मतलब प्रोफेशन का है, राइट। और उसको और में देखो आप यहाँ पे 8 मार्क्स के लिए पूछा गया है क्या, अगर आप देखोगे ध्यान से यहाँ पे मतलब, अ, कहते हैं ना, देखो citizenship, sorry okay Indian citizen है, रेसिडेंस, रेसिडेंटशिप की, अ, टाइप का ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है, राइट। उसके बाद देखो ये यहाँ पे शांति निवास, गणेश निवास, मतलब कौन सा हाउस प्रॉपर्टी रिगार्डिंग ये क्वेश्चन है, ठीक है। 7-8 मार्क्स को ये पूछे गए आपको। क्वेश्चन नंबर 2 में भी देखो आप यहाँ पे बिजनेस मतलब सॉरी, अ, सैलरी के रिगार्डिंग क्वेश्चन है, राइट। आप देख सकते हो यहाँ पे उसको और की और में भी देखो सैलरी रिगार्डिंग क्वेश्चन है, राइट। दो क्वेश्चन है 7-8 मार्क्स को, राइट। ये वाला क्वेश्चन उसमें जो पूछा गया है आपको पता है, ये इम्प्रूवमेंट वगैरह फेयर मार्केट वैल्यू वगैरह किस में आते हैं, रेसिडेंस हाउस प्रॉपर्टी, राइट। समझ में आ रहा है ना, इंप्रूवमेंट वगैरह मतलब ये कौन सा, ये देखो इंडेक्स कौन सा टॉपिक है बताओ मुझे, तो कैपिटल गेन, राइट। ये भी इजी है देखो आपको पता है। क्वेश्चन नंबर 3 आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। हाँ, इस टाइप ये देखो इस टाइप से आपको क्वेश्चन आने वाला है। ये जो पीडीएफ है आप देख रहे हो अभी, ये पूरा अच्छी तरह से कर लो, मतलब इसी टाइप के क्वेश्चन कर लो, डेफिनेटली आपका पेपर अच्छा जाने वाला है। और दूसरी बात, आपको टाइम, टैक्स, अ, पेपर में टाइम का कोई इतना प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन मैं बताना चाहूँगा हर एक क्वेश्चन को आपको 30 मिनट है, राइट। पहले आपको ऑब्जेक्टिव ही सॉल्व करने हैं, ऑब्जेक्टिव आप पहले 15 टू 20 मिनट्स में आपको कवर करने हैं और बाद में हर एक क्वेश्चन को थर्टी थर्टी मिनट्स देने हैं। कभी-कभी ए और बी रहते हैं तो थोड़ा सा 15-15 मिनट्स देके आप उसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम 30 टू 35 मिनट्स ही देने हैं, क्योंकि आपको अगर टाइम में पू-, पूरा पेपर कवर करना है तो वैसे ही चलना पड़ेगा, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, हर एक सिलेबस वाइज जो भी है इसमें टैक्स का आपको पूरा देखना पड़ेगा। मैं फिर से एक बार कहना चाहूँगा, ठीक है, टैक्स का आपको पूरा देखना पड़ेगा। ज़्यादा है पता है, लेकिन होता है, हो जाएगा। एक बार रूल्स वगैरह अच्छी तरह से आपने देख लिए तो आप ये अच्छी तरह से कर सकते हो। हाँ ठीक है, अगर कोई भी डाउट्स है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। और हाँ, दूसरी बार अगर ये पहली बार आप वीडियो देख रहे हो, अगर हमसे जुड़ना चाहते हो आप, मतलब हमसे ये जो लेक्चर्स है सब लेना चाहते हो, वीडियो लेक्चर्स या लाइव लेक्चर्स, तो प्लीज़ आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट सक-, कर सकते हो, eight zero five five nine six nine four five zero.
Eight zero five five nine six nine four five zero इस नंबर पे आप व्हाट्सअप करके या कॉल करके मुझसे बात कर सकते हो। इतने रीजनेबल फीस रहने वाली है हमारी, एक बार कॉल करके ज़रूर पूछ लेना। Thank you.